अब नित्री सारा अली खान को एक महीने ही हुआ बॉलिवूड में इंट्री किये लेकिन उन्होंने अपनी हाजर जिवाबी और तेज दिमा के साथ बहजरीन एक्टिंग के चलते सब का दिल जीत लिया है दूसरी ब्लॉकबस्टर फिल्म सिंबा के साथ ही सारा को भी सूपर स्टार माना जाने लगा है अब सारा ने अपने पेरेंट्स के रिष्टे के बारे में ऐसी बात की जिसे सुनने के बाद सभी सारा के फैन होते जा रहे हैं हाल जी में सारा अली खान ने मीडिया से हुई बातचीत में अपने रिष्टों और पडिवार के बारे में खुलकर बात की ये बुज़े जयने पर धार उनकी परवरिश मान ने किया ऐसे में प्ता के आस-पास न होने क्मी क्या उन्होंने महसुस की तो उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि एक ही घर में नाखुश माता पिता के रहने से अच्छा अलग-अलग घरों में खुश माता पिता का रहना है मेरी माने मुझे कभी भी किसी चीज की कमी नहीं महसूस होने दी मेरे और मेरे भाई के पैदा होने पर मेरी माने कुछ और नहीं किया हमारी परवरिश और देखभाल पर ही पूरा ध्यान दिया पहली फिल्म के दारनाथ से ही सारा अली खान ने अपनी चाप छोड़ दी है और उनकी दूसरी रिलीज फिल्म सिंभा भी हिट हो गई भारत भर में उनके प्रशन सुकों का एक वर्ग तयार हो चुका है लेकिन अभी नहींतरी सारा अली खान का कहना है कि न तो उनके पास स्टार जैसा महसूस करने के लिए समय है और नहीं उन्हें लगता है कि भविश में वो कभी खुद को स्टार जैसा महसूस होने देगी एक प्रेस कांफरेंस के दौरान जब सारा अली खान को बधाई देते हुए कहा गया कि ऐसा लगता है कि आप स्टार बन चुकी है तो उन्होंने कहा अरे कहां मैं तो अब भाग दोड करके अपने काम के बोज को निप्टाने की कोशिश कर रही है मेरे पास स्टार जैसा महसूस करने के लिए समय बिलकुल नहीं है और मैं मानती हूँ कि मैं अभी स्टार नहीं बन पाई हूँ लेकिन उमीद करती हूँ कि किसी दिन ऐसा होगा मुझे लगता है कि मैं कभी अपने को स्टार जैसा महसूस होने नहीं दोगी क्योंकि जैसे ही आप ऐसा महसूस करेंगे बागी के लोग आपको अनुकूल और सकारात्मत परिपेक्ष में देखना बंद कर देंगे सारा अली खान से जब पूछा गया कि उनकी दादी शर्मिला टैगोर कहती है कि इतनी कम उम्र में वो आत्मी विश्वास से भरपूर है वो इतना आत्मी विश्वास कहां से लाती है तो सारा अली खान ने कहा कि मुझे लगता है कि ये इमानदार होने से आता है और यही एक मा जो भी करोंगी परिवार वाले मुझे पसंद़े करेंगे क्जूंकि में उनकी बेटी हूं लेकिन सवालोचकों और दर्शकों से जो परितक्रिया मिली है वह अभिभूत कर देने वाली है मैं इसे जिंदगी भर भूल पाऊंगी सारे लिखान शुरू से ही अबने तरी बनना चाहती थी तो फिर उन्हों ने कोलंबिया युनिवर्सिटी का रुक्यू किया इस पर उन्होंने कहा कि उनके लिए शिक्षा नौकरी पाने का जरिया नहीं था शिक्षा ने उन्हें आत्म विश्वास से भरपूर शक्सित बनाया है शिक्षा जीवन को अंतर डृष्ट प्रदान करती है अब नित्री से जब पूछा गया कि तैमूर को उनके पिता साहब बहुत जादा प्यार करते हैं ध्यान रखते हैं जो उन्हें कभी नहीं मिला तो क्या वो जलन महसूस करती हैं सारा लिखान ने कहा कि जब मेरे पिता मेरे साथ रहते हैं तो वो मेरा पूरा ख्याल रखते हैं जब वो चले गए तो भी बेरा पूरा ख्याल रखते हैं सारा ने ये पूछा जाने पर कि क्य वो पिता के साथ काम करने के लिए तयार हैं उन्होंने कहा कि भगवान की अगर इच्छा हुई तो हम जल्द ही साथ काम करेंगे लेकिन पठकता अच्छी होनी चाहिए तो सारा आली खान के इंटेलिजन्स के बारे में आपका क्या है मानना हमें जरूर बता नीचे कोमेंट सेक्शन में और अगर अब तक आपने नोपरवाह लाइफ सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें हमारा चैनल नोपरवाह लाइफ